हेलो एवरीवन, नाउ अब तक जो है आपने न्यूज़ सुन ली होगी कि मणिपुर में जो टेरर अटैक हुआ है उस पर आपने बहुत सारी न्यूज़ पढ़ी होगी, बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े होंगे। और रिसेंटली पीपल लिबरेशन आर्मी जो है, इसके अलावा मणिपुर नागा पीपल फ्रंट जो है, इन्होंने इस आतंकी हमले की जिम्मेदारी ली है। ऑनेस्टली मेरा मन बिल्कुल भी नहीं था इस वीडियो को बनाने का, लेकिन मुझे हाल ही में बहुत सारे मैसेजेस आए कि सर एक वीडियो जो है Manipur Terror Attack पे बनाए, तो इसलिए जो है मैं यहाँ पे इस वीडियो को बना रहा हूँ। और ये जो टेररिस्ट अटैक हुआ है ये पूरा वेल प्लान्ड था और इसके पहले भी 2020 में हमको अटैक देखने को मिला, लेकिन उस अटैक में मिलिट्री पर्सनल को टारगेट किया गया, उनकी फैमिली को कभी टारगेट नहीं किया। और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जब आर्मी पर्सनल की जो फैमिली है उनको टारगेट किया गया है। और इस अटैक में एक आठ साल के लड़के की भी जो है डेथ हुई है जो कर्नल के बेटे थे। और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल द प्रिंट का है। PLA and NFPF militant group behind well planned ambush that killed colonel family in Manipur. तो जो मणिपुर में टेररिस्ट अटैक हुआ है उसमें पीएलए पीपल लिबरेशन आर्मी, इसके अलावा मणिपुर नागा पीपल्स फ्रंट, इनको यहाँ पे क्लेम किया जा रहा है और इन्होंने यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है कि इस अटैक को हमने किया है। अब पीपल लिबरेशन आर्मी की अगर हम बात करें तो पीपल लिबरेशन आर्मी जो है आपको चाइना में भी देखने को मिलेगी। चाइना की आर्मी को हम पीएलए कहते हैं, पीपल लिबरेशन आर्मी, लेकिन ये वो नहीं है। पीपल लिबरेशन आर्मी ये एक मणिपुर का जो है ग्रुप है जो चाहता है इंडिया से मणिपुर को अलग करना। तो क्या हुआ है, किस तरीके से इस टेररिस्ट अटैक को प्लान किया गया है, वो सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे कोर्सेज को अवेल कर सकते हो। आपको क्या करना है, एम एम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। अब रिसेंटली Saturday को एक डेडलीस्ट अटैक हमको देखने को मिला नॉर्थ ईस्ट में। 2020 में भी हमको एक अटैक देखने को मिला था, उसमें भी काफी सारे आर्मी पर्सनल जो है उनकी डेथ हुई थी। और इस अटैक में जो 46 असम राइफल के कर्नल विप्लव त्रिपाठी हैं, उनकी वाइफ और एक आठ साल का बच्चा जो है उनके साथ साथ चार सोल्जर की जो है यहाँ पे डेथ हुई है। ये हुआ कहाँ है, तो Churachandpur डिस्ट्रिक्ट जो है मणिपुर का, जो आपको इंडो म्यांमार बॉर्डर के पास में देखने को मिलेगा, वहां पे जो है ये अटैक को कंडक्ट किया गया है। अब मैप में देख लेते हैं तो मणिपुर म्यांमार से एक बहुत बड़ी बॉर्डर शेयर करता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो है ये पूरा बॉर्डर है मणिपुर का। मणिपुर म्यांमार से जो है एक बहुत बड़ी बॉर्डर यहाँ पे शेयर करता है। और जिस जगह ये अटैक हुआ है ये है Churachandpur. 2020 में हमको चांदेल में देखा था एक अटैक, 2020 में चांदेल में अटैक हुआ था और अभी जो है Churachandpur में हुआ है। अब देखो यहाँ पे जो है ना मिलिट्री के जो लोग हैं वो यहाँ पे जा रहे थे और तभी जो है इन पे सडनली एकदम से जो है अटैक किया गया, छिप के जो है यहाँ पे वार किया गया है आर्मी पर्सनल के ऊपर। और ये कुछ इमेजेस हैं, आप देख सकते हो, ये जो कर्नल हैं उनकी यहाँ पे डेथ हुई है, उनकी वाइफ है। इसके अलावा एक आठ साल का इनका बेटा भी था जिसको जो है यहाँ पे मार दिया गया है। अब इस अटैक की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने ली है? तो मणिपुर बेस्ड जो मिलिटेंट ग्रुप है, पीपल लिबरेशन आर्मी जिसको पीएलए कहा जाता है, और मणिपुर का नागा पीपल्स फ्रंट एमएनपीएफ, इन्होंने जो है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है इस अटैक की। अब आपको नाम से लग रहा होगा कि पीएलए, पीपल लिबरेशन आर्मी तो चाइना की आर्मी को बोला जाता है, क्या चाइना पीएलए को यहाँ पे फंड करता है? तो जी हाँ, अगर आप पीपल लिबरेशन आर्मी विकीपीडिया पे सर्च करोगे तो बिल्कुल आपको यही मिलेगा कि भारत यही क्लेम करता है कि पीएलए, पीपल लिबरेशन आर्मी जो मिलिटेंट ग्रुप है उसको फंड करता है चाइना। अब इसको फाउंड कब किया गया था? तो पीपल लिबरेशन आर्मी जो मणिपुर की है, इसको कभी-कभी जो है पीपल लिबरेशन आर्मी पीएलए एमपी और पीएलएएम भी कहा जाता है। इसको एन विशेश्वर जो है इन्होंने इसको फाउंड किया था 1978 में। और अगर हम इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो इस ऑर्गेनाइजेशन में करीब 3800 जो मेंबर्स हैं ये थे 2008 में। अभी अगर हम बात करें तो करीब इनकी स्ट्रेंथ जो है 7000 के आसपास होनी चाहिए। अब ये बात तो हो गई रिसेंट अटैक की, लेकिन अगर हम पास्ट अटैक की बात करें तो 2020 में भी हमको अटैक देखने को मिला था। ये 29 जुलाई 2020 में इन्होंने जो है यहाँ पे असम राइफल्स पे अटैक किया था और करीब तीन जवान जो है यहाँ पे शहीद हुए थे। इसके अलावा जो सिक्स आर्मी पर्सनल है वो इंजर्ड हुए थे और ये इन्होंने चांदेल जो डिस्ट्रिक्ट है मणिपुर का, जो इंडो म्यांमार बॉर्डर के पास है, वहां पे इस अटैक को कंडक्ट किया था। तो आखिर में जिस तरीके से ये अटैक कंडक्ट करते हैं, क्या इससे नॉर्थ ईस्ट पे इम्पैक्ट पड़ता है? देखो, इम्पैक्ट तो पड़ता है, हमको भी दुख लगता है कि, कि हमारे जो सैनिक हैं वो यहाँ पे शहीद हो रहे हैं, लेकिन ओवरऑल अगर हम बात करें तो जिस तरीके से अगर आप प्रोजेक्ट्स देखोगे नॉर्थ ईस्ट में वो यहाँ पे बढ़ रहे हैं, तो ये उतना इम्पैक्ट नहीं कर पाते नॉर्थ ईस्ट में। तो ये था लेक्चर एंड I hope कि आपको जो है यहाँ पे काफी कुछ जानने को मिला होगा। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।